नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट आ रही है शिक्षा विभाग की तरफ से। यहाँ पे देख सकते हैं कि साल के अंत तक होगी बम्पर बहाली। बिहार के विभागों ने भेजा रिक्त पदों का ब्यौरा। जी हाँ, किस जगह पे कितनी सीटें हैं उसका ब्यौरा विभाग की तरफ से भेज दिया गया है। तो एक अच्छी खबर शायद देखने को मिल रही है बिहार के तमाम शिक्षक अभ्यर्थियों को। और भी दिखाएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं शिक्षा मंत्री ने दिया भरोसा, शिक्षक बहाली का नोटिफिकेशन शीघ्र। चलिए, एक अच्छी खबर सुबह सुबह इस तरह से अगर मिले तो अच्छी बात है, लेकिन तमाम शिक्षक अभ्यर्थी यही कहते हैं कि सारा का सारा सिर्फ पेपरबाजी होता है, धरातल पर कुछ काम नहीं होता है। वो यहाँ पे देखिए, आज से नहीं बहुत दिन से ही बोला जा रहा है कि नोटिफिकेशन शीघ्र, लेकिन नोटिफिकेशन शायद आएगा ही नहीं। शीघ्र शब्द शायद फिर जो छठे चरण में लागू हो रहा था वो सातवें चरण में भी शीघ्र का उपयोग किया जा रहा है। शायद ये वर्ड का उपयोग ना हो तो और बेहतर होगा। एक खबर देख लीजिए, पटना छप के आ रही है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि बिहार प्रारंभिक युवा शिक्षक संघ के अध्यक्ष दीपांकर गौरव और मीकू पाल के नेतृत्व में शिक्षक संघ के सदस्यों ने शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर से मुलाकात की। संघ के सदस्यों ने शिक्षा मंत्री का स्वागत किया और शिक्षक अभ्यर्थियों की समस्याओं पर भी बात की। प्रदेश संयोजक कुमार सत्यम ने शिक्षा मंत्री को बताया कि सातवें चरण के प्राथमिक शिक्षक बहाली की मांग को लेकर शिक्षक अभ्यर्थी पिछले उन्नीस दिनों से धरने पर बैठे हैं। संघ के नेताओं का कहना है कि शिक्षा मंत्री ने बताया कि शिक्षक अभ्यर्थियों की समस्याओं को युद्ध स्तर पर ठीक किया जाएगा। उन्होंने जल्द ही सातवें चरण की प्रारंभिक शिक्षक बहाली की विज्ञप्ति जारी करने की बात कही है। प्रारंभिक शिक्षक बहाली की विज्ञप्ति जारी करने की मांग को लेकर शिक्षक अभ्यर्थी उन्नीस दिनों से धरने पे हैं। जैसा कि आपको हम बता दें कि पटना में धरना प्रदर्शन चल रहा है सातवें चरण नोटिफिकेशन जारी करने को लेकर, और ये आज के शायद बीसवां दिन होगा। कल तक ये उन्नीसवां दिन था, आज ये बीसवां दिन है, लेकिन फिर भी आंदोलन अभी तक चल नहीं रहा और सरकार के तरफ से कुछ भी अल्टीमेटम नहीं आया है। इस बीस दिन में सरकार भी चेंज हो गए, मंत्री भी चेंज हो गए, विभाग भी चेंज हो गए, नए मंत्री भी आ गए हैं, लेकिन नया नोटिफिकेशन अभी तक जारी करने का कोई उपाय भी नहीं बताया गया है।
मिलने वालों में सत्यम कुंदन भारती, पूजा चांदनी, विक्की गोयल, अतुल बाल भगवान आदि भी शामिल थे। तो एक छोटा सा अपडेट हमने ये दिया। अब चलिए दूसरे पेपर का इसमें पढ़ लेते हैं कि इसमें क्या दे रहा है, कौन से विभाग की बात की जा रही है, उसका भी अपडेट आपको लेना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपको नौकरी चाहिए। इस खबर पटना छप के आ रही है और नवीटा ब्यूरो के तरफ से इस न्यूज़ को प्रकाशित किया गया है। जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं एक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि पल पल का अपडेट या इंफॉर्मेशन नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। प्रदेश में सरकारी नौकरी को लेकर इन दिनों बयानबाजी तेज है। जी हाँ, क्यों ना तेज हो, बोला गया था तेज रफ्तार तेजस्वी सरकार, और बोले थे कि मेरे मुख्यमंत्री बनने, जब हम मुख्यमंत्री बनेंगे तो पहले कमेंट कैबिनेट में पहले क्रम से 10 लाख युवाओं को नौकरी का अवसर मिलेगा। लेकिन उप मुख्यमंत्री तो बन गए हैं, लेकिन किसी विभाग में अभी तक बहाली निकली नहीं है। सरकार भी नौकरी सृजन करने के लिए कोशिश कर रही है। चलिए अच्छी बात है कि सरकार नौकरी देने में लगी हुई है। गृह विभाग ने कुछ दिनों पहले से संबंधित विभागों और जिलों से रिक्तियों का ब्यौरा मांगा था। जी हाँ, विभाग तो मांगा गया था कि किसमें कहाँ कहाँ कितनी सीटें हैं, आप वो हमें ब्यौरा दीजिए, और सभी ने अब ब्यौरा भेज भी दिया है। बिहार में पुलिस विभाग ने बारह हज़ार रिक्तियों का ब्यौरा भेजा है, यानी कि जो पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, बिहार पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए अच्छी खबर है कि बारह हज़ार आपको सीट आ जाएगा, जिसमें सब इंस्पेक्टर, सार्जेंट, सहायक जेलर और दस हज़ार सिपाही के पद शामिल हैं। कृषि विभाग ने साढ़े आठ सौ रिक्तियों का ब्यौरा भेजा है, यानी कि कृषि विभाग में भी आठ हज़ार सीटें हैं, यानी कि बारह आठ बीस हज़ार हो गया। बिहार सरकार में सबसे ज़्यादा रिक्तियां शिक्षा विभाग में हैं। जी हाँ, कहीं भी हो कुछ भी हो, अगर सबसे ज़्यादा सीट होगा तो वो शिक्षा विभाग में ही होगा। दो से अढ़ाई लाख से ऊपर या तीन लाख के आसपास सीटें जा सकती है अगर सही से कैलकुलेशन या गणना की जाए तो। जहां एक लाख अस्सी हज़ार शिक्षकों के खाली पड़े पदों पर जल्द ही नियोजन प्रक्रिया शुरू होने वाली है। कुल चालीस हज़ार पाँच सौ छियानवे प्रधान शिक्षकों का भी शिक्षा विभाग और बीपीएससी ने ब्यौरा भेजा है, यानी कि जो चालीस हज़ार हैं उसमें प्रधान शिक्षक की भी बहाली होने वाली है और इन पदों पर भी जल्द बहाली शुरू हो सकती है। विभागीय सूत्रों की माने तो सितंबर से शिक्षक नियोजन के सातवें चरण की बहाली प्रक्रिया शुरू हो सकती है, जिसमें सबसे पहले प्रारंभिक स्कूलों में खाली पड़े पदों को भरा जाएगा। जी हाँ, वन टू एट में जितने भी खाली पड़े पद हैं, जो जो स्कूल में खाली सीटें हैं उसको भरने का उपाय किया जा रहा है। इसके साथ ही पुलिस विभाग ने बारह हजार रिक्तियों का ब्यौरा भेजा है। जी हाँ, पुलिस विभाग की तरफ से जो पुलिस में जो सीटें खाली है उसमें बारह हज़ार की सीटें भेज दिया गया है, जिसमें सब इंस्पेक्टर, सार्जेंट, सहायक जेलर और दस हज़ार सिपाही के पद शामिल हैं। कृषि विभाग ने साढ़े आठ सौ रिक्तियों का ब्यौरा भेजा है, जिसमें प्रखंड कृषि पदाधिकारी, कृषि समन्वयक, सांख्यिकी समन्वयक शामिल हैं। वहीं वर्षों से राजस्व विभाग में सर्वेक्षण अमीन के पद भी खाली पड़े हैं, यानी कि जो खेतों को नापते हैं उनका भी बहाली आने वाला है और उनका भी समझिए कि पद बहुत सारे खाली हैं। इस पर भी जल्द ही बहाली शुरू होगी। विभाग ने 2000 से ज़्यादा सर्वेक्षण अमीन का ब्यौरा भेजा है, यानी कि पूरे बिहार में 2000 से ऊपर का ब्यौरा भेजा है, यानी कि 2000 से ऊपर का बहाली आपको देखने सुनने को मिल सकता है जो अमीन की तैयारी किए हैं। शिक्षा के बाद दूसरा सबसे ज़्यादा बहाली करने वाला विभाग स्वास्थ्य विभाग होगा, जहां एक साथ लगभग 12000 बहाली होगी। जी हां, हेल्थ में भी, स्वास्थ्य विभाग में भी आपको तैयार रहना होगा। अगर उस तरह का डॉक्यूमेंट वेरीफाई किए हैं तो तैयार करके रख लीजिए, वहाँ भी बहाली आपको मिलेगा। और विभाग ने इसका ब्यौरा भी सामान्य प्रशासन विभाग को भेज दिया है। यानी आयुष चिकित्सा, नर्स, लैब टेक्नीशियन की बहाली होगी। इसके साथ ही जल्द ही तकनीकी सेवा आयोग, बीपीएससी समेत सभी विभागों में वैकेंसी निकाले जाने की तैयारी की जा रही है। तो एक छोटा सा हमने अपडेट दिया दोस्तों, और भी इसी तरह का अपडेट आते हैं विभागों की तरफ से तो वो भी अपडेट हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो फिलहाल ये वीडियो आपको कैसा लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, और ऐसे ही वीडियो न्यूज़ पाने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।